नमस्कार दोस्तों, मैं aryan sir और आप लोग देख रहे हैं Aryan online classes। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस video में हम लोग देखने वाले हैं कक्षा दसवीं के geography यानी कि भूगोल का पांचवा अध्याय। और पांचवें अध्याय में क्या दे रखा है, खनिज तथा उर्जा संसाधन। ठीक है, इस अध्याय में हम लोग किस चीज के बारे में अध्ययन करने वाले हैं, खनिज तथा उर्जा संसाधन के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। अगर आप लोग को एक बेहतर तैयारी चाहिए, बेहतर नंबर चाहिए, बेहतर अपने बोर्ड एग्जाम को लेकर चल रहे हैं, बेहतर नंबर लाना है, तो आप लोग को एक अच्छे नोट्स, एक पीडीएफ की जरूरत पड़ेगा आपको रिवीजन के लिए। तो मैं आप लोग के लिए पीडीएफ भी उपलब्ध कर दूंगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। हालांकि मैं इसके बारे में आगे बात करूंगा किस प्रकार से आप लोग को पीडीएफ लेना है। आगे मैं देख लेता हूं, इसमें लिखा है कि एक ही video में आप लोग का जो है पूरा अध्याय खत्म होगा, लेकिन नहीं मेरे भाई, इसका पार्ट वन है ये, ठीक है, और इसका पार्ट टू आएगा, ठीक है, क्योंकि मैं जो हूं अध्याय देख के आप लोग को पढ़ाता हूं ताकि आप लोग बोर ना हो, बस ये चाहता हूं, ठीक है। ये थोड़ा अध्याय जो है थोड़ा लंबा है, इसलिए मैंने इसको दो भाग में बांट दिया, पार्ट वन और इसको पार्ट टू में, ठीक है। पार्ट वन अभी पढ़ रहे हैं आप लोग, पार्ट टू इसका आएगा, ठीक है। तो पार्ट टू लेने के लिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और हाँ, video अच्छी लग रही होगी तो यार video को लाइक जरूर कर लेना। आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है एक नए video बनाने के लिए, इसलिए जल्दी से लाइक कर लें और पार्ट टू के लिए कमेंट भी रख देना। बाद में पहले video देख लो भाई कितना समझ में आता है, ठीक है। और रही बात समझाने की, तो मैं अपना आपको हंड्रेड परसेंट दूंगा ताकि आप लोग किसी तरह समझ जाइएगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे हंड्रेड परसेंट समझाने की गारंटी मेरी है और आप लोग को समझने की गारंटी भी दे ले रहा हूँ, ठीक है। आप लोग हंड्रेड परसेंट समझ भी जाओगे, लिख के दे रहा हूँ, फुल गारंटी है, ठीक है। अगर आप लोग उसके बाद यहाँ पे है कि अगर आप लोग पहला अध्याय, दूसरा अध्याय, तीसरा अध्याय, चौथा अध्याय नहीं देखे हो तो यार कर क्या रहे हो, आपका बोर्ड एग्जाम नजदीक है, आप लोग को तैयारी बेहतर करना है, तो जरूर इसी video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को लिंक मिलेगा, जाके वन टू थ्री फोर जो अध्याय है आप लोग जाके देख लीजिए। आइए हालांकि मैं आगे आप बात कर लेता हूं, ठीक है। अब हम यहाँ पे थोड़ी सी एक बात बताते हैं आप लोग को। हम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में जो है धातु से बनी प्रत्येक चीज जो आज आ रहा है सभी चीज धातु से बनी होती है, अनेक वस्तुओं का प्रयोग करते आ रहे हैं। मतलब हमारी जिंदगी में जो है प्रत्येक जो है धातु का जो है प्रयोग किया जाता है। तो बिल्कुल कैसे प्रयोग किया जाता है आगे आप लोग को समझ में आएगा, चाहे वो आपकी मकान हो, चाहे आपका साइकिल हो, चाहे आपका गहना ज्वेलरी जो भी है, वो सारी चीजें क्या है, धातु से बनी होती है, ठीक है। आजकल लगभग हर चीज खनिज का ही बना होता है। ये चीज जो आप लोग समझ जाइएगा, हंड्रेड परसेंट धातु खनिज बिल्कुल अच्छी तरह समझ जाइएगा, ठीक है। टेंशन मत लेना। सुई से लेकर कार तक, ठीक है, सुई से लेकर कार तक जो है आपको खनिज से ही उपलब्ध होता है। तो भैया खनिज किसको कहते हैं ये समझा दीजिए, तो आइए समझ लेते हैं। खनिज का अगर उदाहरण पूछे, परिभाषा पूछे, तो एक ही शब्द में बोलना है, खनिज एक प्राकृतिक रूप में विद्यमान तत्व है। मतलब ये खनिज जो है प्राकृतिक रूप से मिलती है हमें, और जिसकी एक निश्चित आंतरिक संरचना होती है और इसकी जो है एक आंतरिक संरचना भी होती है। ये आप लोग को परिभाषा देना है। नेक्स्ट पॉइंट है कि जब खनिज अच्छा संसाधन है, मैंने आपको संसाधन के बारे में पहले क्लियर कर दिया, जो हमारी जरूरतों को पूरा करे उसे ही हम लोग संसाधन कहते हैं। तो भैया खनिज जो हमारी जरूरत को भी पूरा कर रहा है, इसलिए ये जो है एक अच्छा संसाधन बन गया है। अगर किसी भी क्षेत्र में खुदाई करते वक्त खनिज निकला तो उसे हम लोग निकालेंगे और सरकार को इसकी सूचना भी देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आता है कि भैया खनिज आता कहां से, मिलता कहां से, हमें प्राप्त कहां से होता है। तो आइए सबसे पहले आप लोग पहला पॉइंट समझ लीजिए, खनिज कहां से आता है। अग्निय तथा काया कायांतरित चट्टान से। ठीक है, अग्निय तथा कायांतरित चट्टान में। अब देखिए ये क्या होता है, बिल्कुल समझिए। इसका निर्माण जो है अधिकतर उस समय होता है जब ये तरल अवस्था में दरार के सहारे भूपृष्ठ मतलब भूमि के ऊपर धकेला जाता है तो ये ठंडा होकर जम जाता है। ये चीजें आप लोग को नहीं समझ में आया होगा, आइए समझाते हैं कैसे। देखिए अग्निय तथा कायांतरित चट्टान जो होते हैं, ये ये देखिए ये ज्वालामुखी है और ज्वालामुखी जो है लहकते रहता है और इसके अंदर जो चट्टाने वगैरह रहती ये लहकते लहकते क्या होता है वो लिक्विड फॉर्म में आ जाता है, मतलब पानी के रूप में आ जाता है। और वो जब ये ज्वालामुखी ठंडा हो जाता है ये जो है ये दरार के सहारे कहाँ आ जाता है, भूमि पे आ जाता है। कहाँ आ जाता है, भूमि पे आ जाता है और वो जो है जम जाता है। जैसे आग के बाहर निकला तो वो जम जाता है और ये ठंडा होकर जम जाता है। तब जाके किस चीज की निर्माण होती है, किस धातु की, तो जस्ता का निर्माण होता है, तांबा का निर्माण होता है, सीसा का निर्माण होता है और जिंक का निर्माण होता है। तो आई होप आप लोग अग्निय तथा कायांतरित चट्टान समझ गए होंगे। यहाँ पे देखिए ये चट्टान है, ये चट्टान है, ये चट्टान है, समझ में आ रही है ना बातें। आइए आपको समझाते हैं अवसादी चट्टान। अब देखिए अवसादी चट्टान में पाए जाते हैं कैसे। अब देखिए यहाँ पे जब किसी भौतिक या रासायनिक प्रक्रिया द्वारा चट्टान टूटने लगती है, अब किसी भी वजह से जो है रासायनिक प्रक्रिया हो या भौतिक प्रक्रिया हो, किसी भी वजह से अगर चट्टान जो है अवसादी चट्टान टूटने लगता है तब उसमें उपस्थित खनिज अयस्क के रूप में रह जाता है। तो उसके ऊपर जो है क्या रहता है, उसके अंदर उपस्थित रहता है क्या, खनिज अयस्क रह जाता है, तो जिसे हम दोबारा अलग कर खनिज प्राप्त कर लेते हैं। जैसे आपका हो गया पोटासियम और सोडियम, तो पोटासियम और सोडियम जो है ये धातु जो हमें कहां से उपलब्ध होती है, अवसादी चट्टान से उपलब्ध होती है। तो किस प्रकार से होती है, जब किसी भी प्रकार से ये चट्टानें या भौतिक भौतिक या रासायनिक प्रक्रिया द्वारा टूट जाती है तब उसमें उपस्थित खनिज अयस्क रह जाती है, जिसे हम लोग दोबारा क्या करते हैं, खनिज को एकत्रित करके प्राप्त कर लेते हैं। तो अवसादी चट्टानें आप लोग समझ गए। नेक्स्ट आता है जलोढ़ जमाव। अब ये क्या होती है समझिए, जो खनिज जल में घुलनशील नहीं होता है वह जलोढ़ मृदा के अंदर जाके जम जाता है। क्या, बिल्कुल समझिएगा, जलोढ़ जमाव बिल्कुल समझिए।
जलोढ़ जमाव, ठीक है। जो खनिज जो खनिज में घुलनशील नहीं होता है, खनिज में नहीं घुल, खनिज जल में जो है नहीं घुल पाता है, तो वह जो है जलोढ़ मृदा के अंदर जमाव के रूप में रह जाता, जम के रह जाता। और इस प्रकार के निपेक्ष को प्लेसर निपेक्ष कहते हैं। इसी प्रकार के निपेक्ष को क्या कहते हैं? प्लेसर निपेक्ष कहते हैं। और जो जम जाता है उसी से क्या निर्माण होता है? सोना निर्माण होता है, चांदी निर्माण होता है। तो जलोढ़ जमाव आप लोग समझ गए, और सोना चांदी कहां से हमें प्राप्त होती है ये भी समझ गए, जलोढ़ जमाव से ही प्राप्त होती, क्योंकि ये वे खनिज है जो जल में घुलनशील नहीं होते हैं और जलोढ़ मृदा के अंदर जाके जम जाता है। क्लियर हो गया? एक एक बात आप लोग को तोड़ तोड़ के समझाना है ताकि आप लोग अच्छी तरह समझिए। अब आ जाता है महासागरीय जल से हमें कैसे प्राप्त होता है। तो बहुत सारे खनिज जो है हमारे महासागरीय जल में भी पाए जाते हैं। तो कौन कौन से हैं? तो मैंने आपको बताया था पहले भी, समुद्र समुद्र जो है क्या होता है? नमकीन होता है, नमकीन होता है। पानी क्या होता है? नमकीन होता है। मेरे भाई समुद्र अगर अगर नमकीन होता है, जो महासागरीय का जल होता है नमकीन होता है, मतलब उसमें क्या हमें प्राप्त होता है? नमक प्राप्त होता है, सॉल्ट प्राप्त होता है, ठीक है। जो सॉल्ट, जो नमक है, अगर हम नहीं खाएं तो एक दिन का जिंदगी नहीं गुजर पाता, बहुत कष्ट होता है यार। तो उसके बाद महासागरीय से प्राप्त क्या क्या होता है? नमक और मैग्नीशियम प्राप्त होता है। पांचवा है धरातलीय चट्टानों के अपघटन द्वारा। धरातलीय मतलब धरती के तल के चट्टान जो होते हैं उसके अपघटन द्वारा। तो कुछ खनिज शुष्क क्षेत्र, जैसे शुष्क क्षेत्र मतलब धरती के अंदर क्या होता है, ठंडा वाला क्षेत्र होता है, धरती को उखाड़िएगा ना, मिट्टी उखाड़िएगा तो ठंडा महसूस होता है। तो धरातलीय चट्टानों में वाष्पीकरण के कारण परतों में निर्मित हो जाते हैं, वाष्पीकरण होके और धरती के ऊपरी परत पे जो है वो निर्मित हो जाते हैं, उस पे जाके वो चिपक जाते हैं चादर की तरह। तो कौन से धातु होते हैं? बॉक्साइड होते हैं। तो बॉक्साइड हमें कहां से प्राप्त होती है, ये चीजें भी आप लोग समझ गए। अब आता है मेन पॉइंट, खनिजों का वर्गीकरण किया गया। तो खनिजों का जो वर्गीकरण किया गया कैसे कैसे, तो आप लोग समझिए। खनिज को जो है पहले तीन भाग में बांटा गया, धात्विक, अधात्विक और ऊर्जा खनिज, ठीक है। तो धात्विक खनिज को जो है, धात्विक खनिज में आप लोग का कौन कौन सा आ जाता है समझिए। धात्विक खनिज में तो पहला आ जाता है लौह धातु, जिसमें लोहे का अंश हो उसे लौह धातु कहते हैं। जैसे लौह अयस्क, मैग्न मैगजीन सॉरी मैग्नीज, निकेल व कोबाल्ट, नि, निकल लिखा है यहाँ पे, निकेल होगा, ठीक है, बिल्कुल समझिएगा। धात्विक खनिज में क्या क्या आ जाता है? लौह धातु, लौह धातु जिसमें लोहा का अंश हो, और इसको अलग अलग करके हम इसलिए लिखे लौह धातु और अलोह धातु और बहुमूल्य खनिज, ठीक है, तीन भाग में इसको लिखे। धात्विक खनिज के अंतर्गत ये आते हैं। तो लौह धातु किसको कहेंगे? जिसमें लोहे का अंश हो, जैसे लौह अयस्क हो गया, मैग मैग्नीज हो गया, ठीक है, निकेल हो गया, कोबाल्ट हो गया। अब और लौह में कौन सा आ जाता है? तांबा। और लौह पदार्थ जो है लोहे में नहीं चिपकता, लो सॉरी चुंबक में नहीं चिपकता है, ठीक है, याद रखना। तांबा हो गया आपका, सीसा हो गया, जास्ता हो गया, वह बॉक्साइट हो गया। ये चीजें जो है, ये धातु जो है और और सॉरी अलौह अलौह हो जाता है, ठीक है, अलोह धातु में आ जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है बहुमूल्य खनिज, जैसे सोना हो गया, चांदी हो गया, प्लेटिनियम हो गया, ये आदि हो गया। बहुमूल्य का मतलब होता है इसका अत्यधिक दाम मिलता है। तो धात्विक खनिज के अंतर्गत कौन कौन से चीज आते हैं? लौह धातु और लौह धातु और बहुमूल्य खनिज। और धात्विक के खनिज के अंतर्गत क्या क्या आते हैं? और धात्विक खनिज के अंतर्गत तो समझ लीजिए, उर्वरक हो गया, नमक हो गया, पोटासियम हो गया, सल्फर हो गया, चूना सम हो गया, चूना पत्थर हो गया, संगमरमर हो गया तथा बलुआ पत्थर हो गया। तो धात्विक खनिज के अंतर्गत आता है। और खनिज को तीन भाग में बांटा गया, धात्विक, अधात्विक, समझ गए, और ऊर्जा खनिज। ऊर्जा खनिज में क्या आ जाता है? कोयला, पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस। तो आप लोग समझ गए खनिज के अंतर्गत क्या क्या आते हैं। और खनिज को तीन प्रकार में बांटा गया, धात्विक, अधात्विक और ऊर्जा खनिज। धात्विक खनिज को जो है फिर तीन भाग में बांटा गया, लौह धातु और लौह धातु और बहुमूल्य खनिज। ये चीजें आप लोग को समझ में आ गया होगा तो video कर दीजिए फटाक से लाइक, ठीक है। आप लोग लाइक नहीं करते इसलिए इस video में हम बहुत ज्यादा जिक्र कर रहे हैं लाइक के लिए, ठीक है। अब देखो भाई, यहाँ पे मैंने आपको बताया धात्विक खनिज, तो धात्विक खनिज के बारे में बिल्कुल समझिए। धात्विक खनिज को दो भागों में बांटा गया है, ठीक है। पहला भाग जो है लौह खनिज हो गया, दूसरा अलौह खनिज हो गया, ठीक है। दूसरा क्या हो गया? अलौह खनिज, ठीक है। यहीं पे मैंने आपको बताया तीसरा बहुमूल्य खनिज, तो इसको मैंने यहीं पे खत्म कर दिया। अब आता है लौह धातु और अलौह धातु के बारे में समझ लीजिए। लौह खनिज क्या है और अलौह खनिज क्या है। तो लौह अयस्क, जिसे क्या बोलते हैं, लौह अयस्क, लौह खनिज के अंतर्गत आता है लौह अयस्क, जिसकी फैक्ट्री वगैरह जो है लौह अयस्क का है। और यहाँ पे देखिए लौह अयस्क निकाला जाता है। तो समझिए लौह अयस्क का इतिहास। आप लोहा जो है एक आधारभूत खनिज है जिसे हमें हर जगह जरूरत पड़ता है, उसे आधारभूत खनिज बोलते हैं। तो लोहा का जरूरत कहाँ नहीं पड़ता, हर जगह पड़ता। आप लोग ये चीजें तो समझते ही होंगे। और यह जो है औद्योगिक विकास की रीढ़ है मेरे भाई। बड़े बड़े औद्योगिक उद्योग जो है कारखाना बनता है किसके वजह से? लोहे के वजह से बनता है। इसलिए यह औद्योगिक विकास की रीढ़ मानी जाती है। और, और एक जगह का नाम है बहरत, ठीक है। बहरत में जो है लौह अयस्क जो है बहुत मात्रा में उपलब्ध है, ठीक है। मैग्नेटाइट।
मैग्नेटाइट वो लोहा अयस्क, ठीक है, जिसमें 70% लोहा होता है। सॉरी, यहाँ पे जो है आप लोग को एक चीज, ये भारत नहीं लिखाना चाहिए, गलत लिखा हुआ है, टाइपिंग गलत किया गया है। तो यहाँ पे होगा भारत, क्या होगा? भारत। यहाँ पे क्या? भारत होगा। भारत में जो है लौह अयस्क बहुत मात्रा में जो है उपलब्ध है, ठीक है। इस चीज को आप लोग इग्नोर करना क्योंकि टाइपिंग गलत किया गया था, ठीक है। मैंने फिर पॉज करके समझा इस चीज को। अब देखिए मैग्नेटाइट, मैग्नेटाइट क्या होता है? वह लोहा अयस्क, ठीक है, या वह लोह अयस्क जिसमें 70% लोहा हो उसे मैग्नेटाइट बोलते हैं, ठीक है। और यह जो है सर्वोत्तम प्रकार का लोहा अयस्क है, ठीक है। बिल्कुल अच्छी तरह समझिएगा, एक एक पॉइंट क्लियर होना चाहिए तभी जाके आप लोग समझेंगे और आप बेहतर कर पाएंगे। तो लौह अयस्क, लौह खनिज के अंतर्गत क्या आया? लौह अयस्क। और लोहा जो है एक आधारभूत खनिज है, यह औद्योगिक विकास का रीढ़ है। और भारत में लोहा का जो है लौह अयस्क बहुत मात्रा में जो है उपलब्ध है, ठीक है। मैग्नेटाइट क्या होता है? यह जो है सर्वोत्तम लोहा का जो एक सर्वोत्तम प्रकार है, अच्छी क्वालिटी का होता है मैग्नेटाइट लोहा, ठीक है। और इसमें जो है 70% लोहा होता है। अगर 70% लोहा हो तो उस धातु क्या बोलेंगे? मैग्नेटाइट बोलेंगे, ठीक है। क्लियर हो गया। और नेक्स्ट आता है आपका कि अब भैया भारत में कौन कौन से लौह अयस्क की पेटियां हैं। पेटियां मतलब जो इसके क्या होते हैं, खदान, भंडार, भंडार को ही पेटियां बोला जाता है। ये चीजें आप लोग समझिए, ठीक है। पहले तो ये चीज समझ लेते हैं कि भारत में कौन कौन से लौह अयस्क की पेटियां क्षेत्र हैं, कहां कहां लोहे की भंडार है। सबसे पहला आ जाता है उड़ीसा, झारखंड। और झारखंड की मैं बात करूं तो सब चीज का वहीं पे है, कारखाना हो या आपका भंडार हो, लगभग चीज जो है वहीं पे है, चाहे कोयला का भी हो तो वहीं पे है, ठीक है। तब समझिए भारत में कौन कौन सी जगह ऐसी है जहां पे लोहे अयस्क की पेटियां हैं, मतलब भंडार है कौन कौन से क्षेत्र में, तो उड़ीसा और झारखंड पेटी, ठीक है, भंडार समझिएगा। उड़ीसा के मयूरभंज एवं केंदुझर में जो है ये चीजें हैं, ठीक है। ये वहीं का दृश्य है जो मैं आपको दिखा रहा हूं। उड़ीसा झारखंड की भंडार जो है उड़ीसा के मयूरभंज एवं केंदुझर में है, ठीक है। और झारखंड में कहाँ पे है? सिंहपुर में। बिल्कुल ये चीज आपको समझा रहे हैं, उड़ीसा और झारखंड की भंडार, ठीक है, दोनों चीजें के बारे में समझ लिया। उड़ीसा में कहाँ पड़ता है? मयूरभंज में, और कहाँ पे? केंदुझर में। और झारखंड में कहाँ पड़ता है? सिंहपुर में पड़ता है। फिर नेक्स्ट आ जाता है दुर्ग, बस्तर, चंद्रपुर, पेटी, ये देखिए तीनों जगह का नाम है, दुर्ग बस्तर चंद्रपुर पेटी मतलब भंडार, याद रखना भंडार। यह महाराष्ट्र तथा छत्तीसगढ़ के अंतर्गत आता है, ठीक है। और छत्तीसगढ़ जो है छत्तीसगढ़ के बस्तर जिला में, ठीक है। ये बस्तर कहाँ पड़ता है? छत्तीसगढ़ के एक जिला है, छत्तीसगढ़ में एक जिला है जहां पे बस्तर पड़ता है और वहां पे लौह अयस्क का जो है भंडार है। दुर्ग, बस्तर और चंद्रपुर यह महाराष्ट्र तथा छत्तीसगढ़ के अंतर्गत आता है। बाकी जो है यहाँ पे छत्तीसगढ़ में कौन सा आ गया? बस्तर जिला में क्या है? लौह अयस्क की भंडार है। और यहाँ पे एक चीजें और है, विशाखापत्तनम, ठीक है, पतन से जापान का निर्यात किया जाता है। अब यहाँ पे एक चीजें और समझनी होगी भैया मेरे, यहाँ पे जो है झारखंड और उड़ीसा की जो भंडार है तथा दुर्ग और बस्तर और चंद्रपुर पेटी का जो भंडार है, ठीक है, यहां से माल बन के जो यहां से जो है लौह अयस्क बनाकर वो कहाँ भेजा जाता है? तो जापान भेजा जाता है। क्लियर हो गई? आइए आगे समझते हैं। आगे आ जाता है कौन सा? बल्लारी, ये देखिए चित्रदुर्ग, चिकमंगलुरु, चिकामंगलुरु, तुमकुरु पेटी। अब ये नाम तो आपको अजीब लगता होगा, ठीक है, पेटी मतलब क्या होता है? भंडार, ठीक है, ये नाम आपको अजीब लगता होगा। बल्लारी, बल्लारी, चित्रदुर्ग, चिक्का मंगलूर, तुमकरु, ये जो है साउथ इंडियन नेम, ठीक है, साउथ की तरफ पड़ता है, साउथ इंडिया इधर के साइड का है, ठीक है, साउथ इंडिया के साइड। यह पेटी कर्नाटक के अंतर्गत आता है। कहाँ के अंतर्गत आता है? कर्नाटक के अंतर्गत आता है यह भंडार। और यहाँ पे देखिए कुबेद्रा मुख, ठीक है, कुबेद्रा मुख की खाने संसार की बड़ी खाने हैं और खानों में, खानों में से एक रूप है। बिल्कुल ये चीजें आप लोग को समझ में तो नहीं आए हो। ये जो साउथ इंडिया के तरफ है भंडार, बल्लारी, चित्रदुर्ग, चिक्कामंगलूर, मंगलूर, तुमकरु पेटी मतलब भंडार जो है, यह तो पहली बात तो आप समझ लीजिए यह भंडार कर्नाटक के अंतर्गत आता है। और कुद्र मुख की खाने जो है संसार की बड़ी खानों में से एक रूप है, ये सबसे बड़ा है। ये चीजें आप लोग समझ लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट आता है महाराष्ट्र गोवा पेटी। महाराष्ट्र गोवा पेटी, यह गोवा तथा महाराष्ट्र की रत्नागिरी जिले में है। कहाँ पे है? रत्नागिरी जिले में है। और यहाँ का लोहा जो है उत्तम प्रकार का नहीं होता है, इनकी क्वालिटी जो है लो होती है, बेहतर नहीं होती है। महाराष्ट्र और गोवा की लोहा, लोहा एस्क, ठीक है, लोहा बोलिए लोहा एस्क बोलिए, ठीक है। यह गोवा तथा महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले में उपलब्ध है, वहीं के जिले में ये मिलता है, वहीं पे इसका भंडार है। एक बात में बोले तो क्या है? भंडार है। और यहाँ की लोहा की क्वालिटी जो है खराब होती है। अब आती है नेक्स्ट मैक मैग्नीज, ठीक है, इसके बारे में समझ लेते हैं। तो मैग्नीज के बारे में समझाते हैं। मैग्नीज मुख्य रूप से इस्पात बनाने में प्रयोग किया जाता है। अगर 100 किलो इस्पात बनाने में 10 किलो मैग्नीज जो है मैग्नीज का आवश्यकता पड़ती है। मैग्नीज क्या है? ठीक है, मैग्नीज मुख्य रूप से इस्पात बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। मैग्नीज एक ऐसी धातु है, मैग्नीज एक ऐसी धातु है जो इस्पात बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। मतलब 100 किलोग्राम अगर इस्पात बनानी हो तो 10 किलोग्राम मैग्नीज की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, जैसे 2 किलो दूध में आपको 50 ग्राम दही की आवश्यकता पड़ती है। दही नहीं डालेंगे तो दूध से दही नहीं बनेगा। उसी प्रकार से अगर हमें 100 किलोग्राम इस्पात बनाना है तो 10 किलोग्राम हम लोग को क्या डालना होगा, मैग्नीज डालना होगा। उड़ीसा में सबसे ज्यादा मैग्नीज पाए जाते हैं। क्या उड़ीसा में जो है सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है, मैग्नीज पाया जाता है। और इसका उपयोग जो है ब्लीचिंग पाउडर तो आप लोग जानते ही होंगे, कीटनाशक दवा तो आप लोग जानते होंगे, कीटनाशक और पेंट बनाने में भी किया जाता है। तो यहाँ पे पेंट लिखा हुआ है, ठीक है, पेंट क्या होगा, पेंट बनाने में भी किया जाता है। तो आप मैग्नीज जो है कुछ इस प्रकार की होते हैं, आप लोग देख लीजिए, ऐसे मैग्नीज होते हैं और इसी का उपयोग किया जाता है क्या चीज बनाने में, इस्पात बनाने में। तो आई होप आप लोग को ये चीजें समझ में आ गई होगी। अब आ जाता है अलोह, अलोह धातु, ठीक है, अलोह धातु के अंतर्गत क्या क्या आते हैं ये चीज समझ लीजिए। सबसे पहले मैंने आपको पहले ही बता दिया तांबा। तो भारत में तांबा का भंडार जो है कम है। तांबा धातुवर्ध तन्य, तन्य और सुचालक होते हैं। ये तन्य का मतलब क्या होता है, जिसे हम पीट पीट कर पतली चादर तरह बना दें, ठीक है, बात समझ में आ रहा है। तन्य का मतलब क्या होता है, और ये सुचालक होता है, मतलब सुचालक की यहां से अगर ये तार बना दिया जाए तो यहां से इसका करंट जो है फॉलो हो सके, ये सुचालक है। धारा प्रवाह हो सके, मतलब यहां से वहां तक धारा जा सके। और दूसरी अगर एग्जांपल समझाना चाहे तो यहाँ पे अगर एक बल्ब लगा दिया जाए और यहाँ पे बैटरी से या इलेक्ट्रिक से कनेक्ट कर दिया जाए तो जल जाएगा, सुचालक कहलाता है। तो भारत में तांबा का भंडार जो है भैया कम है। तांबा जो है घातवर्धीय मतलब तन्य और सुचालक होते हैं। क्या होते हैं, तन्य और सुचालक होते हैं। तांबा का उपयोग बिजली का तार बनाने, इलेक्ट्रॉनिक में जो है इसका उपयोग किया जाता है। आभूषण को पक्का करने में भी इसका उपयोग किया जाता है। और ये कहाँ कहाँ मिलता है, इसका प्रमुख क्षेत्र जो है राजस्थान का, और राजस्थान का कौन सा जगह है, खेतहरी, ठीक है, खेतहरी, और मध्य प्रदेश का बालाघाट, ठीक है, और झारखंड का सिंहभूमि। तो झारखंड देखिए आप लोगों को सब जगह मिल रहा है। झारखंड चाहे वो कोयला का खान हो, ठीक है, पेट्रोल का हो, सभी जगह आप लोगों को झारखंड मिल जाएगा, ठीक है, सिंहभूमि, ठीक है। तो लौह धातु में तांबा आता है, तांबा का इतिहास आपको पढ़ा दिए। नेक्स्ट आता है बॉक्साइट। भैया यह बॉक्साइट जो है क्या है ये समझ लीजिए। बहुत सारे लोग तो ये ये कहते हैं क्या बॉक्साइट जो है एल्युमिनियम ही है, ऐसा बोला जाता है। क्या एल्युमिनियम एक बॉक्साइट ही है? तो बिल्कुल इसका जवाब आप कहेंगे नहीं, नहीं, एल्युमिनियम हमें बॉक्साइट से मिलता है। एल्युमिनियम हमें किस चीज से मिलता है? बॉक्साइट से मिलता है, ना कि ये हम बोलेंगे कि बॉक्साइट एल्युमिनियम है। एल्युमिनियम से हमें क्या प्राप्त होता है? बॉक्साइट प्राप्त होता है। एल्युमिनियम एक महत्वपूर्ण धातु है क्योंकि यह लोहे जैसे इसमें शक्ति होती है और साथ में ये हल्का भी होता है। और बात करें तो उड़ीसा में सबसे अधिक बॉक्साइट मिलता है। और इसके प्रमुख प्रमुख क्षेत्र की मैं बात करूं, अमरकंटक पठार, याद रखना है, जो बॉक्साइट प्राप्त होता है अमरकंटक पठार और बिलासपुर कटानी पठार पर ये प्राप्त होती है बॉक्साइट, ठीक है। और सबसे ज्यादा उड़ीसा में ये प्राप्त होती है, ये चीज भी समझ लिए। आइए आपको समझाते हैं अभ्रक के बारे में, ठीक है। अभ्रक जो है धात्विक होते हैं, क्या होते हैं? धात्विक होते हैं। अभ्रक एक ऐसा खनिज है जिससे बहुत सारी पतली चादर बनाई जा सकती है। ये परत इतनी महीन हो सकती है, इतना पतला हो सकता है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। किसका? अभ्रक का। अभ्रक एक ऐसा खनिज है जिससे बहुत सी पतली चादर बनाई जा सकती है। यह परत इतनी महीन हो सकती है जिस इसको अगर एक हजार परतें बनाए जाए तो कुछ ही सेंटीमीटर जो है मोटी होगी, कुछ ही सेंटीमीटर मोटी होगी। अभ्रक जो है काले, हरे, लाल, पीले अवस्था में पाए जाते हैं, भूरे रंग के अवस्था में ही ये पाए जाते हैं। अगर मैं बात करूं कहाँ मिलती है ज्यादातर, तो ये राजस्थान के अजमेर में बड़ी मात्रा में पाए जाते हैं। तो अभ्रक के बारे में आप लोग समझ गए। नेक्स्ट आता है आप लोग का चट्टानी खनिज। चट्टानी खनिज भी क्या है? अधात्विक है। मैंने बताया था आपको अधात्विक के बारे में भी पढ़ाएंगे, सारे के सारे टॉपिक कवर होगा, ठीक है। तो चूना पत्थर, चट्टानी खनिज के अंतर्गत क्या आता है? चूना पत्थर आता है। और चूना पत्थर, चूना पत्थर जिसे कैल्शियम, कैल्शियम कार्बोनेट से बनता है। अब ये चीजें नहीं समझ में आ रही कि भैया चूना के अंदर क्या होता है? कैल्शियम होता है, आपने सुना ही होगा, साइंस में पढ़ा ही होगा। तो चूना पत्थर कैल्शियम या कैल्शियम कार्बोनेट से बनी चट्टानों में पाई जाती है। वैसे चट्टान जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट हो, ठीक है, उससे हमें चूना पत्थर प्राप्त हो सकती है। क्लियर हो गया। चूना पत्थर सीमेंट उद्योग के आधारभूत कच्चा माल है। जो चूना पत्थर है चूना पत्थर, पत्थर जो है जिससे हम लोग घर बनाते हैं, सीमेंट, क्या सीमेंट जो है आप लोग घर बनाने के लिए सीमेंट, ईंट जोड़ने के लिए क्या सीमेंट का उपयोग करते हैं। तो भैया ये सीमेंट जो है उसी का कच्चा माल है, सॉरी कच्चा माल है, चूना पत्थर सीमेंट का कच्चा माल है। और चूना पत्थर जो है कैल्शियम कार्बोनेट से बनी चट्टानों से हमें प्राप्त होती है। चूना पत्थर सीमेंट का आधारभूत कच्चा माल है। अगर चूना पत्थर ना हो मिलाया जाए तो सीमेंट पक्का सीमेंट नहीं होगा। और यह अवसादी चट्टानों में पाई जाती है। अवसादी चट्टान मैंने पहले बताया था, ठीक है। लोहा प्रगलन में इसका भी उपयोग किया जाता है, लोहा का प्रगलन में भी इसका उपयोग किया जाता है। किसका? चूना पत्थर का। तो ये रहा भैया आपका पार्ट वन। तो पार्ट टू के लिए आप लोग जल्द ही कमेंट करें सर पार्ट टू, बहुत सारे बच्चे अगर कमेंट करें तो नेक्स्ट डे आपको video मिल जाएगा। I hope ये video आप लोग को बहुत ही ज्यादा अच्छी लगी होगी। अब रही बात की पीडीएफ का, तो पीडीएफ आप लोग को कैसे मिलेगा मैं आपको बता दूं। सबसे पहले Aryan online classes को सब्सक्राइब कर लेना है, video को लाइक कर देना है और अपने दोस्तों भाइयों के साथ ये video शेयर कर देना है, ठीक है। और एक प्यारा सा कमेंट कर देना है पार्ट टू के लिए या ये video कैसा लगा उसके लिए। और Geography में कहीं कोई कम आ, क्या कहते हैं प्रॉब्लम हो तो आप उसके लिए भी कमेंट कर सकते हैं। रही बात आप लोग को पीडीएफ की, तो आप लोग के पास बहुत सारे ऑप्शन मैं देता हूं। सबसे पहला ऑप्शन आप लोग को जो है, बहुत सारे बच्चे इंस्टाग्राम आईडी चलाते हैं प्राइवेसी के लिए, तो इंस्टाग्राम आईडी ये रहा मेरा Aryan online classes without space है, इस पे जाके फॉलो कर लेना और मैसेज करना सर मुझे पीडीएफ चाहिए, तो आप लोग को मिल जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं। दूसरा ऑप्शन जो आप लोग का लिए, दूसरा ऑप्शन मैं इंस्टाग्राम, ठीक है, सॉरी पहला ऑप्शन इंस्टाग्राम, दूसरा ऑप्शन Telegram। तो यहाँ पे आप लोग सर्च कर लेंगे, सर्च बार में Aryan online classes, ठीक है, ये चीजें आप लोग को सर्च कर लेना है। सर्च करेंगे और ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे तो वहां से भी आप लोग को video तथा नोटिफिकेशन सारा चीज पीडीएफ वगैरह मिलते रहेगा, ठीक है। और नेक्स्ट और अंतिम जो है, जिन बच्चे के पास इंस्टाग्राम Telegram ना हो तो ऐसे बच्चे के लिए जो है क्या व्हाट्सअप नंबर है eight eight seven seven six three और नाइन थ्री एट थ्री, ठीक है। इस नंबर पे आप लोग को मैसेज करना है, नॉट कॉल अलाउड, ठीक है, अलाउड। ये इस पे नंबर पे, इस नंबर पे जो है कॉल नहीं करना है, किसी भी हालत में आप इस नंबर पे कॉल ना करें, सिर्फ आप लोग मैसेज कर दें। मैसेज रीड होने के बाद आप लोग का जवाब दिया जाएगा। हो सकता है थोड़ा सा काम में बिजी रहें, मैसेज रीड नहीं कर पाते हैं तो बहुत सारे बच्चे को गलत लगता है, लेकिन भाई कितने का मैसेज रीड करें, लेकिन करेंगे जरूर, चाहे आपको दो घंटे में रीड हो जाए या पांच घंटे में रीड हो जाए, उसी दिन रीड होगा, ठीक है। जिस दिन आप मैसेज करेंगे उसी दिन रीड जरूर होगा, सीन जरूर होगा, देखा जरूर जाएगा, ठीक है। तो आप इस नंबर पे जो है याद रखें eight eight seven seven six three nine three eight three, ठीक है। इस पे आप लोग मैसेज करके video वगैरह ले सकते हैं। तो भैया ये था पार्ट वन। मैं बोरिंग के वजह से आप लोग को पार्ट टू नहीं पढ़ाया, नहीं तो इसी अध्याय में हम लोग खत्म कर सकते हैं। थोड़ा सा धीरे धीरे चलेंगे तो और भी मजा आएगा। तो भैया आप लोगों को करना है चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक फिर से बोल रहा हूँ, ठीक है, तो ये चीजें कर लेना। और चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, ठीक है, लाइक कर देना मोटिवेशनल के लिए कि जल्दी वीडियो आ जाए, और शेयर कर देना अपने भाई को प्यार और सपोर्ट दिखाने के लिए, थोड़ा सा एक एक शेयर कर देना बस, और एक कमेंट कर देना। तो मिलते हैं एक नए वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।